हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा सातवीं गणित की प्रश्नावली तेरह दशमलव दो के शेष बचे हुए सवालों को हल करते हैं। तो आइए प्रश्न संख्या तीन से शुरू करते हैं। बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य, तथा अपने उत्तर का कारण भी दीजिए। यहाँ पर हमें चार पार्ट दिए हुए हैं, इनमें हमें सत्य और असत्य बताना है कारण सहित। फर्स्ट पार्ट है दस गुणा दस की घात ग्यारह बराबर सौ की घात ग्यारह। तो इसको हल करेंगे, ये हमारे पास हो जाएगा बाईं तरफ दस की घात एक और ग्यारह बारह, दस की घात बारह बराबर इधर हमारे पास है सौ की घात ग्यारह। सौ को हम लिखेंगे दस की घात में, सौ को हम लिख सकते हैं दस की घात दो और इसकी घात है ग्यारह, तो ये हमारे पास हो जाएगा। इधर आएगा दस की घात बारह बराबर होना चाहिए दस की घात, यहाँ पर घात के ऊपर घात है तो घातों के आपस में गुणा हो जाएगी, ये हो जाएगा दस की घात ग्यारह गुणा दो बाईस। अब दस की घात बारह और दस की घात बाईस क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। यहाँ पर दस की घात बारह है और ये दस की घात बाईस है, तो ये दोनों बराबर नहीं है, तो ये हमारा हो जाएगा असत्य, दोनों पक्ष बराबर नहीं हो सकते, असत्य हो जाएगा। दूसरा पार्ट है दो की घात तीन बड़ा है पाँच की घात दो से। दो की घात तीन का मतलब होता है दो की गुणा तीन बार बड़ा होना चाहिए किससे, पाँच की घात दो, यानी पाँच गुणा पाँच। ये कह सकते हैं कि दो गुणा दो गुणा दो आठ बड़ा है पच्चीस से, तो ये आठ पच्चीस से बड़ा नहीं है, तो ये क्या है, असत्य। थर्ड पार्ट है दो की तीन गुणा तीन की दो, दो की घात तीन गुणा तीन की घात दो बराबर है छः की घात पाँच। पहले हम बाएं पक्ष को देखते हैं, दो की घात तीन हमारे पास हो जाएगा आठ, तीन की घात दो हो जाएगा तीन गुणा तीन नौ बराबर होना चाहिए छः की घात पाँच। ये हमारे पास आएगा, छः की गुणा करेंगे छः से कितनी बार, पाँच बार, ये आठ गुणा नौ बहत्तर, बाईं तरफ आ गया बहत्तर, बराबर बराबर हो जाएगा सात हज़ार सात सौ छिहत्तर। तो बहत्तर और सात हज़ार सात सौ छिहत्तर बराबर नहीं है, तो ये हमारे पास हो जाएगा असत्य। चौथा पार्ट है तीन की घात जीरो बराबर हज़ार की घात जीरो। अब किसी भी पूर्णांक की घात जीरो हमने पढ़ा था होता है एक, तो यहाँ पर ये हमारे पास हो जाएगा एक बाएं पक्ष में बराबर हज़ार की घात जीरो, किसी भी पूर्णांक की घात जीरो या शून्य होता है एक, तो दोनों तरफ हमारे पास है इसका मान भी एक, इसका मान भी एक, एक बराबर एक, तो ये हमारे पास हो जाएगा सत्य, ये कथन सत्य है। प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित में से प्रत्येक को केवल अभाज्य गुणनखंडों की घातों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। फर्स्ट पार्ट है एक सौ आठ गुणा एक सौ बानवे, इनको हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखेंगे पहले। तो यहाँ पर हम एक सौ आठ को लेते हैं, इसके गुणनखंड करेंगे। सबसे पहले दो से चौवन आएगा, फिर दो से भाग करेंगे सत्ताईस, फिर दो से नहीं जाएगा, अगली अभाज्य संख्या होती है तीन, तीन से करेंगे नौ आएगा, फिर तीन को नौ को तीन से करेंगे इस तरह से। इसके बाद है एक सौ बानवे, सबसे पहले दो से भाग देंगे, सबसे छोटी अभाज्य संख्या हमारी दो होती है, छियानवे आएगा, फिर दो से भाग देंगे अड़तालीस आएगा, फिर आगे दो से भाग देने पर ये चौबीस, फिर दो से भाग देंगे बारह, ये छः आ जाएगा, फिर दो से भाग देंगे छः को तीन आएगा, और फिर तीन तीन से भाग जाएगा एक आ जाएगा। तो हम एक सौ आठ को लिख सकते हैं दो, यहाँ पर हमारे पास दो की गुणा दो से दो बार है, दो की घात दो गुणा एक दो तीन, तीन की घात तीन। अब लिखेंगे हम एक सौ बानवे को, एक सौ बानवे में दो बार आया हमारे पास, एक दो तीन चार पाँच छः बार, दो की घात छः गुणा तीन है एक बार, तीन की घात एक, ये हो जाएगा यहाँ पर दो की घात छः और दो की घात दो, दो की घात दो और दो की घात छः, आधार समान है, घातें जुड़ जाएंगी, दो की घात दो और छः आठ गुणा तीन की घात तीन और तीन की घात एक, यहाँ पर भी आधार समान है, घातें जुड़ जाएंगी, तीन की घात तीन और एक चार। किसके द्वारा, पीछे हमने पढ़ा था कि ए की घात एम गुणा ए की घात एन बराबर होता है ए की घात एम जमा एन। इस नियम के द्वारा हमारे पास ये हो जाएगा दो की आठ गुणा तीन की चार।
सेकंड पार्ट है दो सौ सत्तर। तो हम दो सौ सत्तर को लेके चलेंगे, इसकी गुणनखंड करेंगे अभाज्य। सबसे पहले दो से शुरू करेंगे, ये हमारे पास आएगा एक सौ पैंतीस, फिर दो से भाग नहीं जाएगा, अगली भाज्य संख्या तीन होती है, तीन से भाग करेंगे, तीन चौके बारह, पैंतालीस आएगा। उसके बाद फिर तीन से भाग करेंगे, ये पंद्रह आ जाएगा, फिर तीन से पाँच, और पाँच भाग जाएगा पाँच से, तो हमारे पास दो सौ सत्तर हो जाएगा। दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच, ये हो जाएगा दो की घात एक गुणा तीन की घात यहाँ पर है तीन गुणा पाँच, ये इसका आंसर हो जाएगा। थर्ड पार्ट है सात सौ उनतीस गुणा चौंसठ। दो से भाग नहीं जाएगा, इसको भाग करेंगे हम तीन से, तीन से भाग करेंगे हमारे पास आएगा दो सौ तैंतालीस, फिर तीन से करेंगे इक्यासी आएगा, फिर तीन से भाग जाएगा नौ पे जाएगा। इस तरह से चौंसठ को भाग देंगे शुरू में दो से बत्तीस, फिर दो से भाग जाएगा ये सोलह आ जाएगा, दो से भाग करते रहेंगे इसको, ये हमारे पास ऐसे हो जाएगा। अब सात सौ उनतीस को हम लिख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, तीन की घात छः गुणा चौंसठ को हम लिख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, दो छः बार गुणा है तो दो की घात छः, ये इसका आंसर हो जाएगा। फोर्थ पार्ट है सात सौ अड़सठ, पहले दो से भाग देंगे तीन सौ चौरासी आएगा, फिर दो से भाग देंगे एक सौ बानवे, दो से भाग होता रहेगा, फिर दो से दो से भाग देंगे चौबीस आएगा, फिर उसको दो से भाग करेंगे बारह, छः पे जाएगा और अंत में फिर तीन से भाग जाएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दो हमारे पास है आठ बार, दो की घात आठ गुणा तीन, ये इसका आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच है, सरल कीजिए। तीन पार्ट दिए हुए हैं, इनको हमें सरल करना है। फर्स्ट पार्ट है दो की घात पाँच की घात दो गुणा सात की घात तीन बटे आठ की घात तीन गुणा सात। इसको हल करेंगे, ऊपर हमारे पास घात के ऊपर घात है तो ये हो जाएगा दो की घात पाँच गुणा दो गुणा हो जाएगी दस गुणा सात की घात तीन। नीचे हमारे पास है आठ की घात तीन। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आठ को दो की घात में लिख लेंगे क्योंकि ऊपर हमारे पास दो की घात में है, तो आठ को हम लिख सकते हैं दो की घात तीन और इसकी घात हमारे पास थी तीन गुणा सात। अब हमारे पास ऊपर और नीचे दो की और सात की घात में संख्याएं हो गई, तो यहाँ पे हो जाएगा दो की घात दस बटे ये घात के ऊपर घात हो जाएगा गुणा दो की घात तीन गुणा तीन नौ गुणा ऊपर है सात की घात तीन, नीचे है सात की घात एक। यहाँ से ये हो जाएगा दो की घात दस घटा नौ, ऊपर लेके जाएंगे घट जाएगा, दस में से नौ गया एक गुणा सात की घात तीन बटे सात की घात एक, ऊपर जाएगा घट जाएगा, सात की घात तीन घटा एक दो। ये हमारा आंसर होगा। यहाँ पर हमने इस नियम का प्रयोग किया कि ए की घात m बटे ए की घात n बराबर होता है ए की घात m घटा n। यहाँ पर हमें इसका प्रयोग किया है। सेकंड पार्ट है पच्चीस गुणा पाँच की घात दो गुणा टी की घात आठ बटे दस की घात तीन गुणा टी की घात चार। हम यहाँ पर पच्चीस को पाँच की घात में लिख लेते हैं, पाँच की घात दो गुणा पाँच की घात दो गुणा टी की घात आठ। नीचे हमारे पास है दस, तो दस को हम लिख सकते हैं यहाँ पर दो गुणा पाँच इसकी घात तीन गुणा टी की घात चार। अब हमारे पास ऊपर है पाँच की घात, आधार समान घातें जुड़ जाएंगी, पाँच की घात चार गुणा टी की घात आठ। नीचे हमारे पास आएगा दो की घात तीन, इसको अलग अलग कर लेंगे, और पाँच की घात तीन, क्योंकि दोनों के ऊपर घात तीन है, इसके ऊपर भी घात होगी और इसके ऊपर भी, दो की घात तीन गुणा पाँच की घात तीन गुणा टी की घात चार। तो यहाँ से हमारे पास ये हो जाएगा पाँच की घात चार, ऊपर है पाँच की घात चार, नीचे है पाँच की घात तीन गुणा टी की घात ऊपर है आठ और नीचे है टी की घात चार और साथ में है नीचे दो की घात तीन। तो ये हमारे पास हो जाएगा पाँच की घात चार घटा तीन एक गुणा टी की घात ऊपर आठ है नीचे चार है, घट जाएगा टी की घात चार और ये हमारे पास हो जाएगा बटे दो की घात तीन। ये इसका आंसर हो जाएगा। इसका लास्ट पार्ट है तीन की घात पाँच गुणा दस की घात पाँच गुणा पच्चीस बटे पाँच की घात सात गुणा छः की घात पाँच। तो आइए इसको हल करते हैं। तीन की घात पाँच गुणा दस की घात पाँच गुणा पच्चीस को हम लिख लेते हैं पाँच की घात दो बटे पाँच की घात सात गुणा छः की घात पाँच। अब यहाँ पर छः को हम लिख सकते हैं दो गुणा तीन इसकी घात पाँच, ऊपर है तीन की घात पाँच गुणा, अब यहाँ पर दस को भी हम पाँच और दो के रूप में लिख सकते हैं, पाँच गुणा दो, दस को लिख दिया पाँच गुणा दो। इसको हमने इसलिए ऐसे तोड़ दिया क्योंकि हमारे पास जो बाकी घातें हैं वो दो और पाँच के रूप में हैं, इसलिए हमने इसको भी दस को पाँच गुणा दो लिख लिया और छः को दो गुणा तीन लिख लिया। नीचे है पाँच की सात गुणा दो गुणा तीन की घात पाँच, इसको लिखेंगे तीन की पाँच गुणा, अलग अलग कर लेंगे इसको, ब्रैकेट हटाएंगे, पाँच की घात पाँच गुणा दो की घात पाँच गुणा पाँच की घात दो बटे आएगा पाँच की सात गुणा, इसको भी अलग अलग कर लेंगे, दो की घात पाँच गुणा तीन की घात पाँच। अब हमारे पास ऊपर भी तीन की घात पाँच है, नीचे भी तीन की घात पाँच है, तो हम यहाँ से इनको काट सकते हैं ऊपर नीचे अगर समान हो तो। यहाँ पर हमारे पास है दो की घात पाँच ऊपर नीचे भी कट जाएगा, ऊपर हमारे पास है पाँच की घात पाँच गुणा पाँच की घात दो, आधार समान है, घातें जुड़ जाएंगी, पाँच की घात सात हो जाएगा, और नीचे भी हमारे पास है पाँच की घात सात, ये भी कट जाएगा एक, तो इसका आंसर हो जाएगा एक।